नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कावेंदर चौहान गरतंत्र दिवस के मौके पर गरतंत्र के गद्दारों को सजा कब यह सवाल पूरा देश पूछ रहा है यह पूरा देश पूछ रहा है कि जिनों ने देश पर कलंक लगाया उनको सजा कब तो इससे पहले में आपको बता दो इससे पहले कल यानि 26 जनवरी को दिल्ली में ट्रेक्टर परेड के दौरान हुई हिंसा पर ग्रह मंत्राले में बैठक हुई है इस बैठक में क्या कुछ सामने आया इस रिपोर्ट के जरी आप देखिए दिल्ली में गरतंत्र दिवस के मौके पर किसान ट्रेक्टर रेली के दौरान हिंसा हुई हिंसा को लेकर ग्रह मंत्राले में हाई लेवल मीटिंग हुई मीटिंग में पुलिस अधिकारियों ने ग्रह मंत्री अमिश शाह को दिल्ली की मौजूदा इस्थिती और हिंसा को लेकर पूरी जानकारी थी दो घंटे तक चली बैठक में ग्रह मंत्री अमिश शाह ने ततकाल प्रभाव से उन समेधन शील जगहों पर सुरक्षा बलों की तैनाती के निर्देश दिये जहां पर कल हिंसा हुई थी इस बैठक में आईबी चीफ के साथ ग्रह मंत्राले के आला धिकारी और दिल्ली पुलिस कमिशनर मौजूद रहे अधिकारियों को इस पस्ट निर्देश दिये गए कि दिल्ली में कानून विवस्था कायम करना उनकी प्राथमित्ता है वहीं आज नांगलोई, आईटीयों और गाजी पर जहां आंदोलन उग्र हुआ था वहां सुरक्षा के पुखता इंतिजाम किये जाने के निर्देश दिये गए बता दे दिल्ली में ट्रेक्टर परेड के दौरान किसानों का आंदोलन उग्र होता गया इस दौरान किसानों ने कई जगहों पर उबद्रब भी किया, इसमें 86 पुलिसकर्मी खायल हो गए, इसमें कई का अभी बी इलाज चल रहा है कई जगहों पर किसानों ने पुलिसकर्मियों पर तलवारों से हमला किया तो कुछ ऐसे वीडियो भी सामने आये जहां पुलिस कर्मी लाल किले की दिवार से कूद कर जान बचाते नज़र आये किसानों द्वारा पुलिस कर्मियों के साथ मारपीट का ये वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हुआ है इस सब के बीच ही सिंदू, टीक्री और गाजीपूर बॉर्डर के आसपास कल साम से ही इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गए अभी तक इस पर आगे का कोई अपडेट नहीं आया है साथ हर्याडा के तीन जिलों में भी इंटरनेट सेवाओं के साथ SMS सेवाओं पर भी अगले आदेश तक के लिए रोक लगा दी गए हर्याडा और पंजाब में हाई अलेट भी जारी किया गया है सुरक्षा कर्मी चौकस है चप्पे चप्पे पर सुरक्षा कर्मी तैनात है वहीं ब्रेकिंग ये है क्यारा जक्ता फैला रही किसानों के खिलाफ दिल्ली पुलिस का कड़ा एक्शन सामने आया है और उप्यों के खिलाफ एक्पे जार दर्ज कर ली गए इसमें 86, 86 पुलिसकर में घायल हो है वहाग कई धंबी रूप से घायल बताए जा रहे है साथ ही आपको बता दे कि 8 बसें, 17 गाड़ियों और 4 कंटेनर तोड़े गए उपद्रवियों ने 300 से जादा बैरिकेट्स भी तोड़ दी इस पूरे मामले पर पूरी जानकारी दे रहे हमारे संबादा था जी बता ही आदेते क्या है पूरा अपडेट जैसा कि कावेंद्र आपको अपडेट देना चाहूंगा कि दिल्ली जो जिस तरह की कललाल के लिए पर हिंसा हुई थी उसको लेकर जो है अमिश साहज ग्रह मंत्री के साथ बैठक होती है दिल्ली पूलिस कमिस्नर की उसके साथ ही साथ जो वहाँ पर एक जो उपद्रवी थ सारी थे उनके उपर जो है केस दर्ज किया जाता है इसी के तहत जो है 22 22 केस दर्ज किये गए हैं साथ ही साथ वहाँ पर जो है कुछ लोगों को हिरासत में लिया गया है और यह कारवाई अब देखना यह भी है कि कारवाई के तोर पर क्या सरकार करेगी क्या एक्सन लेती है और वहाँ पर जो है जिस तरह की इस तरह से जंडा फैराये गया था वो बहुत ही एक तरह से बहुत ही निरलज्य है और उसको जो है कहीं भी किसी भी सरकार और कोई भी व्यक्ति उसको सहज नहीं समझेगा जी बहुत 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 शुक्रिया आदित्य आपका तमाम जानकारियों के लिए आदित्य ने जो बाते बताएं इनसे एक सवाल निकल कर साम्हे आता है गर्तंत्र के गद्दारों को सजा कब बेलेगी इन पर सखती कब बरती जाएगी तो अब जबाब देही जो है वो बनती है उन किसान नेताओं की जिनोंने दावा किया था कि किसी भी तरह का हालात अगर खराब नहीं होंगे और अगर होते हैं तो इसकी पूरी जवाब देही उनकी है लेकिन इन तस्वीरे और कुछ बया करती है ये तस्वीरों जो लगातर आपकी स्क्रीन पर चल रही है, ये कुछ और ही सच दिखाती है, ये वो काला सच दिखाती है, जो सच दरसल देश देखना ही नहीं चाहता रहा है, वहीं इस बीच जो जानकारी आप तक लगातार हम मोहिया करा रहे हैं, एक्टर दीब सिंदु को, एन आईये ने नोटिस भेज दिया है, सिंदु पर लगा है तिरंगे का अपमान करने का आरोप, पंजाब के एक्टर है ये दीब सिंदु, जिनका नाम लगातार सामने आ रहा है, एक्टर है लेकिन हरकते देश विरोधी, इन पर आरोप है कि इनोंने ही भीड को भढ़काय आरोप है कि इनोंने ही भढ़काओ बायान देकर चलते फरजी किसान लाल किले के ऊपर इनोंने चड़ा दिया, इनकी वज़य से ये सारी घटना होई है और अपना जंडा इनोंने फैरवा दिया, दरसल हिंसा पर उतारू फरजी किसानोंने कल दिल्ली में खूब गदर मचा जो आजादी के इतिहास में पहले आज तक कभी देखा नहीं गया, लेकिन जो हुआ शर्मना, लाल किले की प्राचीर पर चड़कर अपना जंडा फैरा दिया, दोपायर से लेकर शाम तक इन उपद्रवियों ने लाल किले पर खूब कांडम मचाया, सुरक्षा कर्मियों को किसान ट्रेक्टर रैली के दोरान हिंसा होई, हिंसा को लेकर ग्रह मंत्राले में हाई लेवल मेटिंग है, मेटिंग में पुलिस अधिकारियों ने ग्रह मंत्री अमिश शाह को दिल्ली की मौजूदा इस्थिती और हिंसा को लेकर पूरी जानकारी थी, दो गंटे तक चली बैठक में ग्रह मंत्री अमिशाह ने ततकाल प्रभाव से उन समेधन शील जगहों पर सुरक्षा बलों की तैनाती के निर्देश दिये जहां पर कल हिंसा हुई था। प्रेक्टर परेट के दौरान किसानों का अंदोलन उग्र होता गया। इस दौरान किसानों ने कई जगहों पर उबद्रभी किया। जिस हिंसा को देख पूरा दे शर्मसार हो चुका है बला ऐसे लोगों के बयानों पर कोई पचा पाएगा ऐसे लोगों बयानों को भारत बखशेगा नहीं ऐसे लोगों को भारत बिलकुल माफ करने के मूड में नहीं है। इसके बाद बाद सनी देवल की, सनी देवल ने कहा है कि लाल किले पर जो कुछ हुआ उसे देखकर मैं दुखी हूँ और इस सब के आरूपी दीप सिंदू से मेरा या मेरे परिवार का कोई रिष्टार नहीं है। आपको बता दे कि सनी देवल की एक तस्वीर सामने आई है जिसमें चुनाओ प्रचार के दोरा उनके साथ लाल किले पर उब्दरफ फैलाने के आरूपी दीप सिंदू नजर आ रहा है। प्रदर्शन हो रहा हो सबसे पहले पहुंच जाते हैं। जनवरी से पहले की बात बता रहा हूं आपको यह उन्होंने 20 जनवरी के दिन यह बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि हम लॉइन और को खत्म नहीं कर रहे हैं। हमारी भी सुरक्षा की जिम्मेदारी है। उस दा दिन ट्रेक्टर परेट मतलब ट्रेक्टर परेट की बात करते हुए कहा क्यों हिंसा होगी। क्यों हिंसा होगी। उन्होंने ऐसा कहा कि उस दिन क्यों हिंसा होगी। हिंसा का सवाल ही नहीं होता है। तस्वीरे क्या है अब आप खुद देखिए। हाला कि ट्रेक्टर परेट से पहले का एक राकेश टिकेट का वीडियो भी सामने आ है जिस पे वो सभी लोगों से लाठियां लाने की अपील कर रहे हैं अब इसकी गंभीरता आप समझिए जब ऐसे बड़े किसान नेता इस तरह की बयान बाजी करते हैं तो उसका असर कहा तक होता है इसके साथ ही एक और किसान नेता है 25 जनवरी को दर्शन पाल सिंग ने क्या कहा उनको सुनिये ट्रेक्टर परेट के दौरान अनुशासन का पालन करें सभी को धीरे ही ट्रेक्टर चलाना है कोई भी किसी तरह का स्टंट ना करें इसको शान्तिपूर तरीके से आगे बढ़ाएं तभी इसको दुनिया में माना जाएगा अगर इस दौरान कुछ होता है फिर हमारे लिए चिंता की बात होगी ये उनका बयान था 25 जनवरी का 26 जनवरी की तस्वीरे पूरे देश ने देखी अगर ऐसे नेता है जिनकी बात का कोई पालन करता ही नहीं तो ये न नेता नहीं है इनके नाम के आगे से नेता हटा कर तुरंत ततकाल उबद्रवी लगा देना चाहिए एक और नेता है नाम है इनका गुर्णाम सिंग चड़ूनी इन्होंने क्या का इन्होंने का सभी किसानों को रूट का पालन करना होगा तैय रूट पर ही अपनी जो ट्रे परेड को लेकर शांती ही बरते हैं और जैसे अंदोलन शांती के साथ चला आया है वैसे ही परेड को चलाया जाएगा अब मैं बात करता हूँ 26 जनवरी के बाद यह जो पूरा बवाल हुआ जो देश के सामने जो सर्मनाक तस्वीरे आई उनके बाद इन लोगों ने कैसे र जयान दिया सभी ट्रैक्टरों की जिम्मेदारी उनकी है दिल्ली पुलिस ने तैरूट पर भी बैरिकेड लगाये थे इसलिए जिन्हें दिल्ली का रूट नहीं पता था वो किसान गलत तरफ ट्रैक्टर लेकर चले गए लाल किला पर जंडा फैराने में उनका हाथ नहीं ह तो कोई भी समाजिक तत्व आता है तो उसको चिनित करना उनकी जिम्मेदारी अब उनकी जिम्मेदारी कहां गई कहां चली जाती है जिससे पूरे देश के सामने कलंक लग जाता है बात करता हूँ संयोगत किसान मोर्चा की ट्रैक्टर परेड के दौरान जो भी हिंसा उसका किसान मोरचा से कोई सम्बंद नहीं है ये किसान मोरचा का कहना है उन्होंने कहा कि कई उब्धरवी जो थे बाहर के जो लोग जैसा गी हर बार होता है कई उब्धरवी परेड़ में घुसाई और हिंसा की काफी लोग उनके भहकावे में आकर अलग-अलग जगाओं पर ट्रेक्टर ले गए यह उनका बयान है बहुत शर्मिंदगी भरा बयान है अपने आप से अपनी जिम्मेदारियों से अपनी जवाब देहों से पल्ला जाडने वाला बयान है अब बात करता हूँ प्रदर्शनों की बड़ी अम्मा से जो हर जगा पहुंच जाते हैं हर पर योगेंदर यादव की योगेंदर यादव का बयान है 26 जनवरी के बाद उन्होंने कहा जिन लोग ने हिंसा की है और लाल किले पर जंडा लायरा है उसका हमारे संगठनों से कोई लेना देरा नहीं है उनका संगठन कौन सा है ये पूछने बैठेंगे तो रात हो जाए कुछ लोगों ने अब आगे बढ़ता हूँ इन्ही का बयान पहले कंप्लीट कर देता हूँ आपको सुना देता हूँ कुछ लोग ऐसे हैं जो पहले से ही अलग रुख अपनाए हुए थे और लाल किले तक जाने की बात कर रहे थे ये वो अभी कह रहा है उनका बयान रखें कहां रखें इस बयान से क्या होने वाला है क्या फर्क पढ़ने वाला है ऐसे योगेंद्र आदफ सरीके नेताओं को ये चीज़ समझनी चाहिए कि जो कुछ हुआ वो घटना हो गई जो कुछ हुआ देश को शर्मसार कर गया गरतंत्र के दिन जितने गदारों ने इ देश को होता है इन जैसे लोगों के बयानों से जितना कष्ट इस देश को उठाना पड़ता है इन जैसे लोगों से जितना इस देश की जो शबी है वो धोमिल होती है उसकी कोई भरपाई नहीं कर सकता ऐसे लोगों को हम सब को ऐसे लोगों से दूर रहना चाहिए ऐसे लो परदर्शन सरकार के खिलाफ आंदोलन को आंदोलन ही रहना चाहिए आंदोलन को सरकार के खिलाफ से देश विरोधी नहीं हो जाना चाहिए अगर वो देश विरोधी हो जाता है तो उसको वहीं कुछल देना हम सब की जिम्मेदारी है फिलाल के लिए इतना ही दन्यवाद